अगर आप मेरे चैनल Talk with Punit पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ ही बेल आइकन प्रेस करके ऑल पे क्लिक कर लीजिएगा ताकि जितने भी गवर्नमेंट जॉब और प्राइवेट जॉब के नोटिफिकेशन होते हैं वो सभी आपको मिलते रहें। तो चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को। तो फ्रेंड्स, अभी आप स्क्रीन पर देख सकते हैं, ये है हिमालय वन अनुसंधान संस्थान की तरफ से जारी किया गया ऑफिशियल नोटिफिकेशन, जिसे 9 मई 2020 को भी हाल ही में रिलीज़ किया गया था। तो फ्रेंड्स, बेसिकली ये जो वैकेंसी है मल्टीटास्किंग स्टाफ की वैकेंसी है, टेक्निकल असिस्टेंट की वैकेंसी है और यहाँ पे फॉरेस्ट गार्ड की वैकेंसी है। तीन तरह की वैकेंसी है, किसी भी स्टेट से कोई भी कैंडिडेट्स अप्लाई कर सकता है। तो चलिए यहाँ पे आप देख सकते हैं टेबल बना हुआ है। टेबल के अंदर पहली वैकेंसी है यहाँ पर टेक्निकल असिस्टेंट की, यानी कि फील्ड लैब रिसर्च की ये वैकेंसी है। सैलरी की बात करें तो यहाँ पर जो आपको सैलरी मिलेगा वो उनतीस हज़ार दो सौ से लेकर के बानवे हज़ार तीन सौ रुपये पर मंथ आपको यहाँ पे सैलरी मिलने वाला है। लेवल फाइव का फाइव का आपको सैलरी पैकेज मिलेगा। अगर हम बात करें यहाँ पे वैकेंसी की तो यहाँ पर एक सीट है अनरिजर्व कैटेगरी में है। क्वालिफिकेशन मांगा हुआ है बैचलर डिग्री इन साइंस। अगर आपने बीएससी कर रखी है तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। एज लिमिट की बात करें तो यहाँ पर 21 से लेकर के 30 साल तक के कैंडिडेट्स इस फॉर्म को भर सकते हैं। अगली वैकेंसी है यहाँ पे फॉरेस्ट गार्ड की। फॉरेस्ट गार्ड की यहाँ पर आप देख सकते हैं टोटल पाँच पाँच सीटें हैं। सैलरी की बात करें तो यहाँ पर जो आपको सैलरी मिलेगा वो आपको लेवल टू का सैलरी पैकेज मिलता है। उन्नीस हज़ार नौ सौ से लेकर के तिरसठ हज़ार दो सौ रुपये पर मंथ आपको यहाँ पर सैलरी मिलेगा। टोटल सीटें यहाँ पे पाँच है, अनरिजर्व में दो सीटें हैं, एससी की दो सीटें हैं और ओबीसी की एक सीटें हैं। वहीं अगर हम बात करें यहाँ पे क्वालिफिकेशन की तो यहाँ पे बारहवीं पास कैंडिडेट्स अप्लाई कर सकते हैं। अगर आपने टेन प्लस टू किया हुआ है साइंस के साथ तो आप इस फॉर्म को भर सकते हैं। साथ ही एज लिमिट की बात करें तो यहाँ पर अट्ठारह से लेकर के सत्ताईस साल तक के कैंडिडेट्स इस फॉर्म को भर सकते हैं। वहीं अगर हम बात करें एससी में तो एससी के बत्तीस साल तक के कैंडिडेट्स इस फॉर्म को भर सकते हैं और ओबीसी में तीस साल तक के कैंडिडेट्स इस फॉर्म को भर सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर ध्यान देने वाली बात यह है कि अगर आप एज में रिलैक्सेशन चाहते हैं तो एज में जो रिलैक्सेशन मिलेगा वो सिर्फ हिमालय के कैंडिडेट यानी कि हिमाचल प्रदेश के कैंडिडेट्स को ही मिलेगा, ऑल इंडिया कैंडिडेट्स को यहाँ पर नहीं मिलेगा। तो अगर हम बात करें मल्टीटास्किंग स्टाफ की तो दोस्तों यहाँ पर MTS की वैकेंसी है, टोटल यहाँ पे दो सीटें हैं और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि अनरिजर्व में दो एक सीटें हैं और एससी में यहाँ पर दो सी एक सीटें हैं, टोटल यहाँ पे दो वैकेंसी है। अगर हम बात करें सैलरी पैकेज के बारे में तो यहाँ पर जो सैलरी पैकेज मिलेगा MTS के लिए वो आपको लेवल वन का मिलेगा, अट्ठारह हज़ार से लेकर के छप्पन हज़ार नौ सौ रुपये तक का आपको यहाँ पे सैलरी पैकेज देखने को मिलेगा। क्वालिफिकेशन की बात करें तो यहाँ पे दसवीं पास कैंडिडेट्स अप्लाई कर सकते हैं, साथ ही यहाँ पे तीन साल तक के कैंडिडेट्स वाले फॉर्म भी इस फॉर्म को भर सकते हैं। तो दोस्तों अगर आप दसवीं पास हैं और अगर अगर आपके पास तीन साल का एक्सपीरियंस है तो आप इस फॉर्म को भर सकते हैं। साथ ही यहाँ पे एज लिमिट की बात करें तो अट्ठारह से लेकर के सत्ताईस साल तक के कैंडिडेट्स इस फॉर्म को भर सकते हैं। साथ ही अधिक उम्र वाले बत्तीस साल तक के कैंडिडेट्स इस फॉर्म को भर सकते हैं। एज में रिलैक्सेशन आपको यहाँ पे मिल जाएगा। तो दोस्तों यहाँ पे सैलरी पैकेज अच्छा खासा देखने को मिलेगा। सभी के लिए जो सैलरी पैकेज है वो आप देख सकते हैं। तकनीकी सहायक टेक्निकल असिस्टेंट के लिए यहाँ पे उनतीस हज़ार दो सौ और यहाँ पे फॉरेस्ट गार्ड के लिए उन्नीस हज़ार नौ सौ से लेकर के तिरसठ हज़ार दो सौ तक का सैलरी पैकेज मिलेगा और मल्टीटास्किंग स्टाफ के लिए अट्ठारह हज़ार से लेकर के छप्पन हज़ार नौ सौ तक का आपको यहाँ पे सैलरी पैकेज मिलेगा। एज लिमिट यहाँ पे 18 से लेकर के यहाँ पे आप देख सकते हैं 32 साल तक के कैंडिडेट्स फॉर्म को भर सकते हैं। तो सभी के लिए वैकेंसी है। अगर हम बात करें यहाँ पे डेट्स की, तो दोस्तों अगर आप हिमाचल प्रदेश के कैंडिडेट्स हैं तो आप इस फॉर्म को 15 जून 2020 तक भर सकते हैं। वहीं अगर हम बात करें यहाँ पर बाकी स्टेट की, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि सभी दुर्गम क्षेत्रों जैसे असम, मेघालय, अरुणाचल प्रदेश, मिजोरम, मणिपुर, त्रिपुरा, नागालैंड, सिक्किम, जम्मू व कश्मीर, लद्दाख जिला, ठीक है, जो भी है यहाँ पे जिला चंपा और बाकी जितने भी स्टेट्स अगर आप अप्लाई करते हैं, अंडमान व निकोबार है, तो दोस्तों आप सभी के लिए जो लास्ट डेट होगी इन सभी के आवेदन करने की जो अंतिम तिथि है वो 30 जून 2020 तक होगी। यानी कि 30 जून 2020 तक के आपके सभी डॉक्यूमेंट्स यहाँ पर पहुँच जाने चाहिए। अप्लाई करने का जो मेथड है वो ऑफलाइन होगा, आपको एक एप्लीकेशन फॉर्म फिल करना होगा और उसे बाई पोस्ट करके यहाँ पे भेजना पड़ेगा। तो दोस्तों इसकी अधिक जानकारी के लिए आप दिए गए वेबसाइट पर जाकर के इसकी सारी जानकारी को चेक कर सकते हैं। यहाँ पर आप वेबसाइट देख सकते हैं W W W dot I C F R E dot O R G पर जाकर के आप इसकी सारी जानकारी को चेक कर सकते हैं। साथ ही यहाँ पर आपका एक और ऑफिशियल वेबसाइट दिया हुआ है H F R E dot I C F R E dot O R G पर जाकर के आप इसकी सारी जानकारी को चेक कर सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे कुछ जनरल टर्म्स एंड कंडीशन होगी, वो सारा कुछ आपको यहाँ पे बताया हुआ है, आप इसको अच्छे से पढ़ लीजिएगा, आपके सारे डाउट्स क्लियर हो जाएंगे। वहीं अगर हम बात करें इसमें एप्लीकेशन मेथड के बारे में, तो एप्लीकेशन आपको ऑफलाइन करना पड़ेगा, आपको एक फॉर्म फिल करके बाई पोस्ट आपको सेंड करना होगा। ठीक है दोस्तों, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं पूरा आपको डिटेल में बताया हुआ है कि कितनी सिलेक्शन प्रोसेस की बात कर लेते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर जो सिलेक्शन प्रोसेस होगा वो आपके एग्जाम के बेस पर आपका सिलेक्शन होगा, साथ ही फॉरेस्ट गार्ड के लिए आपका फिजिकल भी होगा। सारी जानकारी आपको इस ऑफिशियल नोटिफिकेशन में प्रोवाइड की हुई है। साथ ही अगर आपको इसका सिलेबस चाहिए या फिर आपको इसका लास्ट ईयर का पेपर्स चाहिए तो आप मुझे कमेंट कर दीजिएगा, मैं आपको लेकर के आ जाऊँगा। तो जिन भी कैंडिडेट्स को लास्ट ईयर्स के पेपर्स और इसके सिलेबस चाहिए तो वो मुझे कमेंट कर दीजिएगा वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाकर के, मैं आपके कमेंट का रिप्लाई दे दूंगा। और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि जब मैं इसका सिलेबस अपलोड करूं और लास्ट ईयर्स के पेपर्स लेकर के आऊं तो उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए। तो दोस्तों ये है एप्लीकेशन फॉर्म। इस एप्लीकेशन फॉर्म को आपको अच्छे से केयरफुली फिल करना होगा। ठीक है, सारी जानकारी आपको करेक्ट फिल करनी है और इसको बाई पोस्ट आपको पहुंचाना पड़ेगा। इस पूरे ऑफिशियल नोटिफिकेशन को आप पढ़ लेंगे, आपके सारे डाउट्स क्लियर हो जाएंगे, कैसे फिल करना है, क्या कुछ करना है, सारा जानकारी आपको इस ऑफिशियल नोटिफिकेशन में प्रोवाइड किया हुआ है। तो दोस्तों सारी जानकारी, सारे लिंक्स मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिए हैं, आप जाकर के एक बार चेक कर लीजिए। अगर कोई भी डाउट होगा तो आप मुझे कमेंट कर दीजिएगा, मैं आपके कमेंट का रिप्लाई दे दूंगा, आपको सोल्यूशन प्रोवाइड कर दूंगा। तो दोस्तों वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक।